जय हिंद, welcome to today exam classes. दोस्तों आज का हमारे इस वीडियो में टॉपिक है राजस्थान में देशी रियासतें एवं ब्रिटिश संधियां, यानी देशी रियासतों एवं ब्रिटिश संधियों से जुड़े जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर बनते हैं उन सभी क्वेश्चन आंसर को इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे, जो आपके Reet, VDO mains, RPSC second grade, forest guard, police constable के एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। अगर दोस्तों आप भी इनमें से किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें। और दोस्तों आपको बता दें कि इससे पहले हमारा वीडियो का टॉपिक था राजस्थान में किसान आंदोलन, यानी किसान आंदोलन से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर थे। उन सभी क्वेश्चन आंसर को हमने पिछले वीडियो में पूरे विस्तार से समझे हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है उसको भी आप ज़रूर देखिए। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने राजपूताना की देशी रियासतों के साथ 1817-18 के अधीनस्थ संधि की बातचीत की थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी चार्ल्स मैटकॉफ थे, जिन्होंने राजपूताना की देशी रियासतों के साथ 1817-18 की अधीनस्थ संधि की बातचीत की थी। किसने की थी संधि की बातचीत राजस्थान में? वो की थी चार्ल्स मैटकॉफ ने। और कब की थी? 1817 और 18 ईस्वी में। नेक्स्ट अगला दूसरा क्वेश्चन है, मेवाड़ और अंग्रेजों के मध्य संधि पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी मेवाड़ और अंग्रेजों के मध्य जो संधि पर हस्ताक्षर हैं वो 13 जनवरी 1818 ईस्वी में हुए थे। अगला नेक्स्ट दूसरा तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी रियासत प्रथम थी जिसने अंग्रेजों के साथ संधि की थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी करौली रियासत थी, जिन्होंने सर्वप्रथम अंग्रेजों के साथ संधि करने वाली रियासत थी, जिन जिसने नवंबर 1817 में अंग्रेजों के साथ संधि की थी। कब की थी? नवंबर 1817 में। और सर्वप्रथम किस रियासत ने संधि की थी? करौली रियासत में। और दूसरे स्थान पर कोटा रियासत थी, जिन्होंने अंग्रेजों के साथ संधि की थी। नेक्स्ट अगला चौथा क्वेश्चन है, जयपुर के किस कसावा शासक ने 1818 में ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि की थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी जयपुर के कसावा शासक महाराजा जगत सिंह द्वितीय थे, जिन्होंने 1818 में ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की थी। किसने की थी? जयपुर के शासक ने, महाराजा जगत सिंह द्वितीय ने। नेक्स्ट अगला पांचवा क्वेश्चन है, राजपूताना एजेंसी की स्थापना कब और कहां हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी राजपूता राजपूताना एजेंसी की स्थापना है वो 1818 दिल्ली में हुई थी।
अगला नेक्स्ट छठा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये सवाल कई बार कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। तो सवाल क्या है, 1818 की संधि के समय जोधपुर के शासक कौन थे? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी 1818 की संधि के समय जो जोधपुर के शासक थे वो थे राजा मान सिंह, जबकि महाराजा विष्णु सिंह है वो बूंदी के शासक थे, जबकि महाराजा कल्याण सिंह है वो किशनगढ़ के शासक थे और महाराजा सूरज सिंह है वो बीकानेर के शासक थे। अगला नेक्स्ट सातवां क्वेश्चन है, राजस्थान में लॉर्ड वेलेजली ने सर्वप्रथम किस राज्य के साथ सहायक संधि की थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी राजस्थान में लॉर्ड वेलेजली है जिन्होंने सर्वप्रथम भरतपुर राज्य के साथ सहायक संधि की थी और भरतपुर के उस समय महाराजा थे रणजीत सिंह, जिन के साथ 29 सितंबर 1830 में लॉर्ड वेलेजली ने सहायक संधि की थी। कब की थी? 1803 को। अगला नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने टोंक रियासत कब बनाई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी अंग्रेजों ने टोंक रियासत ने वो 1817 ईस्वी में बनाई थी और अंग्रेजों द्वारा बनाई गई ये प्रथम मुस्लिम रियासत थी। कौन सी रियासत है? टोंक रियासत, जिसको 1817 ईस्वी में बनाया गया था। नेक्स्ट अगला नौवां क्वेश्चन है, अंग्रेजों के साथ सबसे अंत में संधि करने वाली राजस्थान की रियासत कौन सी थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी अंग्रेजों के साथ सबसे अंत में संधि करने वाली राजस्थान की सिरोही रियासत थी, जिसने सबसे अंत में 1823 ईस्वी में अंग्रेजों के साथ संधि की थी। कब? 1823 ईस्वी में। और कौन सी रियासत? सिरोही, सिरोही रियासत। नेक्स्ट अगला दसवां क्वेश्चन है, अंग्रेजों द्वारा 1803 में राजस्थानी रियासतों के साथ की गई संधियों के दौरान किस राज्य के साथ बराबरी की संधि की? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है डी, यानी अंग्रेजों द्वारा अठारह सौ तीस, सॉरी, 1803 में राजस्थानी रियासत के साथ संधियों के दौरान जोधपुर राज्य के साथ बराबरी की संधि की थी। नेक्स्ट अगला ग्यारहवां क्वेश्चन है, 12 दिसंबर 1803 को अंग्रेजों द्वारा जयपुर के साथ की गई संधि के समय जयपुर रियासत के शासक कौन थे? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब कौन सा है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए, क्योंकि दोस्तों इस सवाल का जवाब हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा था, इसलिए आप इस सवाल का सही जवाब कौन सा है वो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। यानी 1803 में अंग्रेजों द्वारा जयपुर के साथ जो संधि की थी उस समय जयपुर के शासक कौन थे वो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइए।
अगला नेक्स्ट बारहवां क्वेश्चन है, रियासतों से संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए रियासती विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी रियासतों से संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए रियासती विभाग की स्थापना है वो 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को की गई थी। कब की गई थी रियासती विभाग की स्थापना? 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, और इसका सचिव है वो वीपी मेनन को बनाया गया था। अगला नेक्स्ट तेरहवां क्वेश्चन है, राजस्थान की किस रियासत को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आचार्य कहा था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी जैसलमेर रियासत है जिसको पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आचार्य कहा था। अगला नेक्स्ट चौदहवां क्वेश्चन है, भारत की आज़ादी के समय राजपूताना की देशी रियासतों की संख्या कितनी थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी भारत की आज़ादी के समय राजपूताना में कुल 19 रियासतें और 3 ठिकाने थे। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रहवा है, निम्न में से कौन सी रियासत राजस्थान एकीकरण की प्रक्रिया 25 मार्च 1948 को राजस्थान संघ में शामिल हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ और झालावाड़ रियासतें हैं जो राजस्थान एकीक्रिया एकीकरण की प्रक्रिया के दौरान 25 मार्च 1948 को राजस्थान संघ में शामिल हुई थी। कौन कौन सी रियासतें? बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ और झालावाड़ रियासतें थीं। नेक्स्ट अगला सोलहवां क्वेश्चन है, राजस्थान के एकीकरण के कौन से चरण में जोधपुर एवं जयपुर रियासतें शामिल हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी चतुर्थ चरण उन्नीस सौ उनपचास को राजस्थान एकीकरण के चौथे चरण में जोधपुर एवं जयपुर रियासतें शामिल हुई थी। और कब हुई थी? उन्नीस सौ उनपचास में। अगला नेक्स्ट सत्रहवां क्वेश्चन है, 19 देशी रियासतों के अलावा एकमात्र केंद्र शासित प्रांत आज़ादी के समय कौन सा था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी 19 देशी रियासतों के अलावा एकमात्र केंद्र केंद्र शासित प्रांत है वो अजमेर मेरवाड़ा थी। अगला नेक्स्ट अठारहवां क्वेश्चन है, 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास को संयुक्त राजस्थान में किन चार बड़ी रियासतों का विलीनीकरण के बाद बृहत्तर राजस्थान का गठन हुआ था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास को संयुक्त राजस्थान में चार बड़ी रियासतें जोधपुर, बीकानेर, जयपुर और जैसलमेर रियासतों के विलीनीकरण के बाद बृहत्तर राजस्थान का गठन हुआ था। कब हुआ था बृहत्तर राजस्थान का गठन? 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास को।
अगला नेक्स्ट उन्नीसवां क्वेश्चन है, सन 1950 में सिरोही रियासत की आबू दिलवाड़ा तहसीलों को किस प्रांत में मिला दिया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी 1950 में सिरोही रियासत की जो आबू दिलवाड़ा तहसीलों को मुंबई प्रांत में मिला दिया गया था। अगला नेक्स्ट बीसवां अंतिम क्वेश्चन है, मत्स्य संघ के गठन के दौरान कौन सी रियासतें शामिल हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी मत्स्य संघ के गठन के दौरान अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर रियासतें शामिल हुई थी। और मत्स्य संघ का गठन कब हुआ था? वो हुआ था 18 मार्च 1948 को। कब हुई थी मत्स्य संघ का गठन? 18 मार्च 1948 को। और 15 मई उन्नीस सौ उनपचास को मत्स्य संघ को राजस्थान में विलय हो गया था। कब हुआ था मत्स्य संघ राजस्थान में विलय? वो हुआ था 15 मई उन्नीस सौ उनपचास को। और मत्स्य संघ का गठन कब हुआ था? वो हुआ था 18 मार्च 1948 को। और कौन सी रियासतें थी मत्स्य संघ गठन के दौरान? अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर। तो दोस्तों ये थे राजस्थान में ब्रिटिश संधियां एवं रियासतों से संबंधित कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर। उम्मीद करता हूँ ये सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों अब इस वीडियो के लास्ट में दो अभ्यास सवाल हैं जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है। तो आज का पहला अभ्यास क्वेश्चन है, अजमेर मेरवाड़ा प्रांत का राजस्थान में विलय कब हुआ था? तो ऑप्शन है 1 नवंबर 1956 को, 18 मार्च 1948 को, 25 मार्च 1948 को या 30 मार्च 1950 को। इन चार ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही है जब अजमेर मेरवाड़ा प्रांत का राजस्थान में विलय हुआ था? वो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इसी प्रकार नेक्स्ट अगला दूसरा अभ्यास क्वेश्चन है, राजस्थान के एकीकरण का श्रेय किसे जाता है? तो इस सवाल का ऑप्शन है हीरालाल शास्त्री को, सरदार वल्लभ भाई पटेल को, या महात्मा गांधी जी को, या लॉर्ड माउंटबेटन को। इन चार ऑप्शनों में से किसको राजस्थान एकीकरण का सही श्रेय जाता है वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। और दोस्तों इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको हमारी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।